प्राक्रूतिक संपद अच्छी प्राक्रुतिको संपतो थाई भी उडिशा गरिवा स्रेलीरे ओछी आउ एथी पाईं क्या बलो राज्यो सरकार दाई बोली कोईछन्ती मोदी उडिशा ने सरकार बदलीबा पाईं जाओछी सर उडिसा में अभी चुनाव होने हैं अभी हाल में उदर आपकी देखा जाए तो काफी अच्छे सब्मन थे रमीन पटनायक जी के साथ उन्होंने कई मुद्धों पर आपको सपोर्ट किया अब आप लोगों का अलाइंस नहीं है और आपस में एक दूसरे से लड़ रहे हैं किस तरह से आप देखते हैं हिंदुस्तान के सभी राजनीतिक दलों के नेताओं के साथ हमारे समध अच्छे ही हैं और लोग तंत्र में हमारी दुश्मन ही नहीं होती है समध अच्छे होने ही चाहिए अब सवाल यह है कि मैं मेरे समंधों को समालू कि उड़िशा के भाग्य की चिंता करू तब मैंने रास्ता चुना कि मैं उड़िशा के उजवल भविश्यकर के लिए अपने आपको खपा दूँगा उसके लिए मेरे समंधों को मुझे अगर बली चाड़ाना पड़ेगा तो मैं उड़िशा की भलाई के लिए बली चड़ाऊंगा और चुनाव के बाद मैं कन्विंस करूंगा हरे को कभी मुझे किसी की दुश्मन ही नहीं है लेकिन 25 साल से उड़िशा में प्रगती नहीं हो और सब्सक्राइब चिंता ऐसी है कि कुछ एक ऐसी टोली है जिसने पूरे उड़िशा की ववस्ता को कबजा कर लिया है ऐसा लगता है पूरी ववस्ता को बंदक बना दिया है और जब इतना बंदक बना दिया है तो बहुत स्वाभाविक है कि उडिशा अगर उस बंदवनों से बहार आएगा तो उडिशा खिलेगा उडिशा की अश्मिता का सवाल है इतने प्राकृतिक संसाधन है उडिशा के पास एक समरुद्ध राज्य के गरीब लोग देखकर के दुख होता है हिंदुस्तान के समरुद्ध राज्यों में उडिशा है इतनी प्राकृतिक संपदा है और हिंदुस्तान के गरीब लोगों क के दुधे राच्स में भी उडिशा तो इसके लिए सरकार जिम्यवार और इसलिएुजी सागे लोगों का उनका हमलना चाहिए उडिसा को इसकी आस्मित्ह रिस पाज़ों को भाग बदल रही भाला है सरकार बदल रही है माँने कहां है कि वर्तमान सरकार की चार जून है और दस जून को बीजेपी का मुक्यमंद्री उडिसा में शपत लेगा सर उडिसा में अभी चुनाव होने हैं अभी हाल में